हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान के बारे में। इसमें हम लोग आर्ट एंड कल्चर यानी कि भारतीय कला एवं संस्कृति का टॉपिक लिए हुए हैं। इससे पहले हम लोग भारत का इतिहास देख चुके हैं, विश्व का इतिहास देख चुके हैं और ये आपका आर्ट एंड कल्चर है। तो इसमें एक चैप्टर हम लोग ख़त्म कर चुके हैं। पहला चैप्टर था आपका भारत में संगीत की परंपरा। आज बात करेंगे भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य के बारे में। याद रखना, आपके जितने भी सामान्य ज्ञान से संबंधित चैप्टर खत्म होते जा रहे हैं वो सभी सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डले हुए हैं, ठीक है। पूरा सुसंबद्ध लय और संगीत के साथ अकेले अथवा अन्य सहयोगियों के साथ थिरकन को नृत्य कहा जाता है। नृत्य की क्या परिभाषा हो सकती है? सुसमृद्ध लय और संगीत के साथ अकेले अथवा अन्य सहयोगियों के साथ थिरकन को नृत्य कहा जाता है। प्राचीन ग्रंथों में नृत्य का देवता नटराज शिव का वर्णन है। प्राचीन ग्रंथों में नृत्य का देवता कौन था? नटराज शिव, जिसे 108 विभिन्न तरह के नृत्य का आविष्कार किया, जिनमें तांडव नृत्य प्रमुख है आपका। तांडव नृत्य क्या है? प्रमुख है। प्राचीन काल में नृत्य की दो शैलियां थी, कौन कौन सी? तांडव, दूसरी थी लास्य। तांडव की बात करें तो ये भगवान शिव द्वारा घोषित शक्तियुक्त मनुष्य योचित नृत्य था। दूसरा लास्य, ये मृदुल शोभायुक्त स्त्री जाति का नृत्य है। लास्य नृत्य पार्वती से संबंधित था। इससे ही वर्तमान के शास्त्रीय सोलो नृत्य और भरतनाट्यम का उद्भव हुआ। तो याद रखना, लास्य नृत्य से ही आपका सोलो नृत्य और भरतनाट्यम का उद्भव हुआ। मध्यकालीन भारत में देवदासियों नृत्य के लिए रखी जाती थी, जिसके बाद वेश्यावृत्ति का रूप ले लिया जाता था। अतः मध्यकाल में नृत्य प्रतिष्ठित परिवारों के लिए अच्छा नहीं समझा जाता था, किंतु आधुनिक काल में सरकार के प्रोत्साहन एवं जन जागरण के कारण भारतीय नृत्य को देश विदेश में काफ़ी लोकप्रियता मिली है। भारतीय नृत्य के तीन प्रकार होते हैं, शास्त्रीय, लोक और फिर एक जनजातीय। भारतीय नृत्य के तीन प्रकार हैं, कौन कौन से? शास्त्रीय, लोक, जनजातीय। चरिस, चरिस एक पांव द्वारा सादृश थिरकन, क्या होता है आपका? चरिस। करनास, दोनों पांव द्वारा एक समान सादृश आपका थिरकन।
लय, मुख्यतः तीन लय होते हैं, विलंबित लय, मध्य लय और दूसरा तीसरा है द्रुत लय। भारत में शास्त्रीय नृत्य को मुख्यतः सात भागों में बांटा गया है। भारत में शास्त्रीय नृत्य नृत्य को नृत्य को मुख्यतः कितने भागों में? सात भागों में बांटा गया है। पहला है आपका भरतनाट्यम, यह आपका तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। भरतनाट्यम यह आपका तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कथकली ये आपका केरल का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। याद रखना, ये आपका अक्सर पूछ लेता है वनडे एग्जाम में, कई बार प्रीलिम्स में, I S P C S prelims में भी क्रम से लगाने के लिए आ जाते हैं। ठीक है, तो जो भरतनाट्यम है ये कहाँ का है? तमिलनाडु। कथकली केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, ओडिसी उड़ीसा, कथक उत्तर भारत, मणिपुरी मणिपुर, मोहिनीअट्टम केरल। फिर से एक बार बता देते हैं, भरतनाट्यम याद रखिए तमिलनाडु, कथकली केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, ओडिसी उड़ीसा, कथक उत्तर भारत, मणिपुरी मणिपुर, मोहिनीअट्टम ये आपका केरल। इन्हें आप लोग बहुत अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि ये इनसे आपका एक ना एक क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। भरतनाट्यम नृत्य प्रमुखता एक व्यक्ति प्रस्तुत करता है जिसमें श्रृंगार एवं भक्ति रस की अभिव्यक्ति होती है। सामान्य तौर पर इस नृत्य के कई कोई सात भाग माने गए। कितने? सात भाग माने गए हैं। अलारिपु वंदना, जातिस्वरम, स्वर सम्मिश्रण, शब्दम, स्वर एवं गीत, वर्णम, शुद्ध नृत्य एवं अभिनय का सामंजस्य। आगे है आपका पांचवा, क्या है पांचवा? पदम श्रृंगारिक भाव, जावलियन श्रृंगारिक भाव, तिल्लाना शुद्ध नृत्य। भरतनाट्यम के आपके तीन घराने हैं, तंजौर, कांचीपुरम और पन्नलूर। याद रखना है इन तीन घरानों को। ठीक है, कथकली का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कहानी पर आधारित नाटक। चरित्र के दृष्टिकोण से इसके तीन भाग हैं कथकली के, सात्विक, राजसिक और तामसिक। ठीक है, नौ रसों की मुखाभिव्यक्ति पर जितना असाधारण अधिकार एक कथकली नर्तक का होता है, उतना अन्य नर्तक के लिए संभव नहीं हो पाता है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का नाट्य नृत्य है। कुचिपुड़ी नृत्य शैली में कथा भाव हमेशा महाभारत या रामायण से लिया जाता है। यह तमिल प्रदेश में प्रचलित भागवत मेला नाट्य शैली का प्रकृति का जान पड़ता है। नियमों की श्रृंखला में यह भारत मुनि भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के अनुरूप है। नियमों की श्रृंखला में यह भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के अनुरूप है। कुचिपुड़ी नृत्य के सोपान कौन कौन से हैं? पूर्व रंग, कथानक नृत्य, शब्दम, दशावतार, श्री राम पट्टाभिषेकम, तिल्लाना, तरंगम, थाली पर नृत्य, ये आपके आठ सोपान है इसके, ठीक है। ओडिसी नृत्य उड़ीसा में प्रचलित नृत्य कला की प्राचीन शैली है आपकी। उड़ीसा की नृत्य शैली पूर्णतः आराधना की नृत्य शैली है। इस नृत्य के माध्यम से ईश्वरीय स्तुति की जाती है, यानी कि ईश्वर की स्तुति की जाती है। अब हम लोग उड़ीसी नृत्य के सोपान की बात करें तो मंगलाचरण, बट्टू, पल्लवी, अभिनय, सभिनय, मोक्ष, इसके छह सोपान हैं। कथक नृत्य में नृत्य, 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 नाट्य तीनों अंगों का प्रस्तुतिकरण संतुलित रूप से किया जाता है। अब कथक नृत्य के विभिन्न चरण हैं, कौन कौन से? वंदना, आमद, थाट, तोड़ा, चक्करदार और तोड़ा, चक्करदार तोड़ा और एक परन, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग, इसमें सातवां क्या है? कवित, गत निकांश, गत भाव और पद संचालन। बात करते हैं कथक का तात्पर्य क्या है? कथा कहने वाला। कथक का तात्पर्य होता है कथा कहने वाला। ब्रह्मा ब्रह्मा पुराण, नाट्यशास्त्र और संगीत रत्नाकर में भी कथक शब्द का उल्लेख हुआ है। कथक नृत्य मूलतः प्रकृति के निकट है। इसमें अभिनय मुद्राओं का प्रयोग बहुत ही स्वाभाविक एवं स्वतंत्र है। इनमें नौ रसों की अभिव्यक्ति कथानक के आधार पर होती है, नौ रसों की, ठीक है। नायक नायिका भेद कथक नृत्य की विशेषता है।
मणिपुर शास्त्रीय नृत्य उत्तर उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में स्थित मणिपुर की घाटी में प्रचलित एक प्राचीन नृत्य शैली है मणिपुर शास्त्रीय नृत्य। मणिपुरी नृत्य के प्रमुख रास हैं महारास, बसंत रास, कुंजरास, नृत्य रास, गोष्ठ रास और उत्खल रास। मोहिनीअट्टम का आशय है जिसकी मोहिनी दर्शकों पर छा जाए। ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु ने सागर तट पर केरल में सर्वप्रथम मोहिनी नृत्य किया था। कथकली नृत्य स्वर्गलोक की दिव्य नृत्य कला प्रतिरूप का है। इस नृत्य कला का उद्भव केरल में हुआ था। कहाँ? केरल में। मोहिनीअट्टम के विविध सोपान हैं चालकेटू, जातिस्वरम, वर्णम, पदम, तिल्लाना, श्लोकम। प्रकृति ने लोक नृत्य एवं युद्ध नृत्य से प्रेरणा लेकर कलाकारों ने अपनी एक नई शैली बनाई। यही छाया छायामय नृत्य छऊ नृत्य के नाम से प्रचलित है आपके। पश्चिम बंगाल, पुरुलिया, झारखंड, सरायकेला, उड़ीसा, मयूरभंज में छऊ नृत्य प्रमुख नृत्य है आपका। अन्य शास्त्रीय नृत्यों की बात करें तो ओट्टन तुल्लक तुल्लल केरल में, कुड़िया हम कृष्ण अट्टम यज्ञ गान है। असम के शास्त्रीय नृत्य को वर्ष 2000 में भारतीय शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता प्रदान की गई। असम में वैष्णव धर्म के संस्थापक श्रीमंत शंकरदेव ने पंद्रहवीं शताब्दी में इस नृत्य की शुरुआत की थी। तो ये था आपका दूसरा चैप्टर, भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य। बात करेंगे आगे हम लोग भारत के प्रमुख लोक नृत्य एक दृष्टि में देखेंगे। जो भारत के प्रमुख लोक नृत्य हैं उन्हें हम लोग अच्छे से देख लेंगे।